Hey guys, welcome back to Gizmeet. I know guys, काफी टाइम से कोई वीडियो बगएरा नहीं आई है, बहुत टाइम हो गया, लेकिन इन सब बातों को हटा के, आज के टॉक्पिक पे फोकस करते हैं, जो की है, Microsoft Edge Flags. तो यार, आप लोग सोच ले होंगे कि आज कोई Microsoft की बात क्यों कर रहा है, Microsoft Edge की, basically, सब चीज़, Chrome के लिए आते हैं, Chrome की बाते करते हैं, तो यार, हम सब को पता है, Chrome में काफी दिक्कते हैं, like, अपकी RAM खाता है, आपकी performance को slow करता है, आपके काम में भी दिक्कत दे रहा है, तो ट्राइ करना बनता है, तो यार, बात करें अगर इस वीडियो के main topic की, जो की है, Edge Flags, so, what are Edge Flags, तो यार, Edge Flags, कुछ नहीं होते, basically, जो flags होते हैं, वो आपका browser को customize करने में help करते हैं, एक better version बनाने में आपकी help करते हैं, तो यार, अगर आप इनको enable करते हैं, तो आपका browser थो उसको थोड़ा better बना फिरते हैं, तो मेरे पास एक काफी लंबे list है, उन इसमें से मैंने प्रेस्ट वाले चूज करें, इस वीडियो में आपको वो सारे बता हैं, प्यार, first in the list is quieter notification promise, प्यार, ये है क्या, basically, एक चीज से आप सब लोग गुजरे होंगे, कि एक website खोली, वहा आके आपको परिशान कर रही हैं, तो उसके लिए ये flag सबसे best है, ये आपके सारी notifications को mute कर देगा, या दिखाएगा ही नहीं, better experience, तो second अपने flag की तरफ बढ़ते हैं, जो की है tab hover cards, अब, you know, कई बार बहुत सारे tabs खोल जाते हैं, बहुत चोटे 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 चोटे, उनके इस tab पे hover करेंगे, and एक image preview, छोटा सा, भापे, you know, drop down की तरह image preview आजाएगा, जिससे आपको पता लग जाएगा की, basically, आपको कौन से tab पे जाना है, you know, type switching के time पे, बहुत helpful है, ये एक बार इसको try, इस वाले को basically try ज़रूर कर, third in the list is smooth scrolling, प्यार smooth scrolling, अगर आप लोगों को experience देगा, browse करते बग, कैसे देगा, आप, you know, कही बार जब आप browse कर रहे हैं, तो swipe down करा, थोड़ा सा अटक अटक के चल रहा है, page धंग से load नहीं हो रहा है, तो उन सब time पे smooth scrolling आपका एक बड़ी experience देगा, तो यार fourth है हमारा parallel downloading, now, what is this, parallel downloading, नाम से काफी clear है parallel downloading, तो एक करता क files आपको download करने पड़ते हैं, like 50GB की file है, 100GB की file है, 200GB की file है, 1TB की file है, time लगते हैं उनको download होने में, इसलिए parallel downloading बहुत helpful है, यह करता किया, basically, आपकी एक बड़ी file को छोटे-छोटे-छोटे-छोटे चोटे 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 तोड़ वेगा, and एक साथ वो सारे download होंगे, तो अ Now next, यानि की number 5 is force dark mode, phone में तो बहुत बार सुना हुआ कि force dark mode है, पूरा phone dark हो जाता है, लेकिन आपके web पे dark mode experience, I guess, और कोई ऐसे नहीं देने वाना, इस flag को अगर आप enable करते हो, तो वो कोई भी website हो, like कोई भी, वो automatically dark mode में change हो जाएगी, चाहे उस website पे dark mode available हो या ना हो, but इस flag कि थूँ आपकी पूरी website dark mode में properly change हो जाएगी, तो यार जब आप किसी article को पढ़ते हो, तो आपने देखा होगा, बहुत सारे links present होते हैं एक article में, कोई link आपको किसी दूसरी website पे लेके जाता है, कोई link आपको उसी website के किसी दूसरी article पे लेके जाता है, लेकिन the problem is कि जब अब तक आप उस link पे click नहीं करते हैं, आपको नहीं पता कि यह आगे क्या होने वाला है, you know, mystery kind of, तो इस mystery को solve करने लिए यह flag है, अगर आप इस flag को enable करते हैं, तो जब भी आप इसी link पे hover करेंगे, तो आपको अपने browser पे एक preview दिख जाएगा, कि आप किस website पे redirect होने वाले या फिर आप किस, कहां पे redirect होने वाले हो basically, यह बहुत helpful है, इससे आप कुछ गात websites पे जाने से बचेंगे, you know, error वाली जो basically websites होती है, उन पे जाने पे आप बच जाओ, now 7th in the list is page sharing via QR code, सुनने से ही कितना interesting लगा है, यार, इसमें होता क्या है कि, you know, कई बार कुछ हमें website लेकिन आपके बराबर में कोई बैठा है, आप direct उसका नाम नहीं दिखा सकते हो, जो भी आप link share कर रहे हो, मेरको नहीं पता, उसका नाम नहीं दिखा सकते हो, या फिर नहीं चाहते है कि किसी third person को पता लगे कि वो link किस चीज़ का, या किस website को आपने share करा है, उसके लिए ह होगा कि अगर आप इस, को अनेबल कर देते हो, फ्लैक को, तो जो भी आपकी website है, या जो भी आपका page है, जिसको आपने share करा है, वो as a QR code आपके recipient पर जाएगा, and वो जब उसको scan करेगा, तो directly website खुल जाएगी, Now, our eighth flag is heavy ads intervention, तो यार, कई website पर जाते हो, बहुत सारे ads हैं, बहुत सारे ads हैं, कुछ ads इतने heavy हैं कि website तक load नहीं हो पारी है, ad load होए जा रहा है, सब काम अटग गया है, मतलब, तिक्कत आ रही है, तो यह जो आपका flag है, यह क्या करता है, कि आपके, जो बहुत heavy ads हैं, उनको load ह नहीं होने देगा, या उनको unload कर देगा, तो आपका जो experience होगा ना, उस website के साथ, उस particular website के साथ, वो काफी smooth हो जाएगा, ads नहीं आरे तो आपका, you know, loading time भी increase हो जाएगा, थोड़ा smooth चलेगा, फारा ninth flag है, tab group, अब मैंने एक उपर बताया, जिसमें आप, you know, preview देख सकते हो, इमें icons का, you know, छोटे-छोटे tabs का preview देख सकते हो, अब क्यों ना हम, जो हमारे बहुत important tags है, उनको group कर दे, color code के according, ये जो आपका tab group flag है, वो ये ही करता है, आपके कुछ particular जो, जिनको आप बार-बार use कर रहे हो, मतलब, आप जिन-जिनको चाहते हो, उनको आप color code के according, you know, ए color के basis पे अपने उनको code करो, और surf करो, बढ़िया करके, तो यार, ये थे हमारे 9 Microsoft Edge flags, काफी महनत हुई है, तो एक like तो बनता है, वीडियो बहुत time बाद आई है यार, तो थोड़ा सा आप लोगों का support दुबारा चाहिए होगा, इस वीडियो को like करो, share करो, subscribe करो, and always stay tuned with kiss week. कर हाओ बाद आई है, पूपका लोगों कर दो एक दो करो, करो, पना है, तो एक बाद आई है।